देखे यह जो स्टेट्मेंट है उत्रपरदेश के उक्या मंत्री का यह इस बात को बताता है कि वो फ्री एन फेर बाइलेक्शन नहीं चाहते उत्रपरदेश में इसलिए कि चुनाओ कराना यह सम्विधान की आर्टिकल 324 के तहट एलेक्शन कमिशन अफ इंडिया की जिम्मेदारी है हम एलेक्शन कमिशन से जानना चाहेंगे कि क्या वो उत्रपरदेश के मुख्यम मंत्री के इस डिक्टार्ट को इस आर्डर को वो मानेंगे और फिर यादव और मुसल्मान अफिसर को नहीं रखेंगे या फिर फ्री एंफिर एलेक्शन होगा जिसमें एलेक्शन कमिशन इंडिपेंडिन्टी काम करेगा है कि अब उत्रपरदेश के मुख्यम मंत्री ये बताना चाह रहे हैं कि वो इलेक्शन कमिशन इंडिया है और आर्टिकल ट्री ट्विंटी फॉर के कोई माने नहीं रखते वहीं भी कह रहे हैं कि अब इलेक्शन फ्री एंफिर नहीं होगा क्योंकि कोई पॉलिटीशन कोई मुख्यम मंत्री कोई पधान मंत्री इस बात को तैय नहीं कर सकता कि कौन साफिसर रहेगा नहीं रहेगा तो इलेक्शन कमिशन तैय करेगा अब इलेक्शन कमिशन से हमारी अपील है कि जब मुख्यम मंत्री ने बता दिया कि ये दो समुदाय के लोगों को वो नहीं रखना चाहेंगे तो अब इलेक्शन कमिशन के पर एक बहुत बड़ी जिमेदारी है कि यह वो उत्तर पादेश के मुख्यम मंत्री को घलत साबित करे और यह जो दस बाइलेक्शन होंगे उसको फ्री और फेर करवाएं जो आपको लगता है कि इस तरीके से कोई कासच या लिलिज्ट को लेकर खास तर अफसरों के बारे में कि तो तो यह दिखिये जब गॉर्वर्मन्ट और मरण अफिसर होता है तो वह तो नुद नुद धा वो एक government का employee होता है और मुख्यम मंत्री का ये communal behavior है कि वो government employees को भी अपने communal चश्मा लगा कर देखते हैं तो ये तो उनका हमेशा से ही बरता औरहात इससे मालुम होगा कि इससे मालुम होता है कि मुख्यम मंत्री कितना नफरत करते हैं उन समुदाओं से जिनका हिनों ने जिकर किया है देखे जो शुरू से हम जिस बात का खच्चा का इजहार कर रहे थे कि जब वहां के कलेक्टर ने ये कहा कि 1950 के ASI का गजीट है जिसमें मस्जिद है और संग परिवार का और्गनाजेशन ये चाहते थे कि वहां पर मस्जिद में ASI प्रोटेक्टेड जो मॉनुमेंट में जिसमें गजीट मस्जिद है वहां पर पूजा करें और वो कलेक्टर नहीं सुना तो उस कलेक्टर का बीजेपी की सरकार ने ट्रांस्फर कर दिया इसको आप जक्स्टपोस करकर देखिए कि प्रेजेंट वफ बिल में कलेक्टर को ये पावर दिया गया है कि वो डिसाइड करेगा कि एक कोई प्लेस ऑव वर्शिप या प्रॉपर्टी वफ है या नहीं अब जब के कलेक्टर को आप शिफ कर दे रहें क्योंकि उन्हें संग परिवार कार्गनलिशन्स की बात को नहीं माना तो हमारा जो एप्रिहेंचर और खच्चा है कि अगर ये बिल लॉब बनेगा तो हर कलेक्टर हर मस्जिद को बलेगा ये मस्जिद नहीं है और गॉर्वन्ट प्रॉपर्टी डिक्लियर करके उस मस्जिद को डिमॉलिश भी कर सकते या उस मस्जिद पे नमाज ब बिल्कुल खलत है उसकी बहुतरी मिसाल कल विदेशा में हम देगे कैसे उसका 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 लेक्टर ने नहीं माना तो गॉर्मेंट इसको शिफ्टी कर दिया अब आगे किस तरीके से आपने पॉइंस रखने वाले हैं अब तो खेर अब तो स्पीकर साब ने हमको मेंबर बना है मनको शुक्रिया दा करता हूँ जेपी सी बनेगी इसका टर्म्स और रफरेंस अभी नहीं मालूम जब मीटिंग होंगी तो हम उस पर कैसा बोलेंगे अब लेकिन एक सवाल ये भी उड़ता है कि कई लोग जो है उनिस सो पच्पन से या पचास से वहां पर उन जमीनों प आज नहीं बोला गया उनको गजीट कौन इशू करता है आप बताईए ने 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 गजीट कौन इशू करता है वकबोर्ट तो इशू नहीं करता गजेट सर्वे कमिशनर सरकार का होता है सर्वे कमिशनर सरकार के पैसों से सर्वे करके रिपोर्ट देता है उस रिपोर्ट को परदेश की सरकार गजेट इशू करती है वकबोर्ट से क्या तालुग उसको नए ने ने जब आप सर्वे कमिश गौर्मेंट के पैसों से करता है गजीट एक अफिशल डॉकुमेंट है उसको करते हैं और अगर किसी को ये आपती है कि ये वाफ प्रापर्टी नहीं है तो आप पोड को जाईए ना जब स्टेट गवर्मेंट एकसेस करके उसको गजीट इशू करती है तो चाहे कोई भी हो म रोक रहा है आपको मगर अब ये बोलेंगे कि सरकार कुसका कर रही है हम नहीं मानेंगे बन तो पिर किसका मानेंगे फिर आप